कशिए कंज सु मैं यहाँ पर फर्स्ट इंसाइड कॉस्मेटिक का थ्रीं-इनवन प्राइमर यूज कर रही हूँ यहाँ पर मैंने स्किंड केर पहले से कर रखा है तो आप भी अच्छे से स्किंड केर कर लेना एंद इसके बाद मेकप शर्ड करना मैंने यहां पर 3-1 प्राइमर यूज़ करा है उसके बाद मैंने यहां पर फाउंडेशन का यूज़ ना करते हुए इस ब्यूटी की कंसिलर प्लस हाइलाइटर पैलेट यूज़ करिये यहां पर मैंने एक डाक शेड लिया है अपने जो डाक स्पोर्ट इसको थोड़ा लाइट करने के लिए यहां पर फाउंडेशन का यूज़ इसने नहीं किया क्योंकि संबर चल रहे हैं पूरा मेकप बहत जाने वाला है आप चाहे तो मेकप स्प्रेका भी यूज़ कर सकते मैंने इस वीडियो में नहीं कर आएं कंसेदर को मैंने काफी कम कॉंटिटी में यूज़ कर आएं ताकि यह बीबी या सिसी के रिम की तरफ वक करें आपके पास वह हो तो आप वह भी अप्लाई कर सकते हों यह पीछे बाला गुड़ा है ना वहां कि ना राज है इसलिए उसका मूँ थोड़ा भीड़ा हुआ उससे इगनोर करते हैं और एक ब्रश का हेप से इसे प्लेंड कर जो ब्लेंटिंग ब्रश का यह पर मैंने थोड़ा फ्यास फॉरवर्र कर दिया ता कि आप बैंना हो अच्छय ब्लेंड कर देना और उसके बाद एक ब्रूट्यश के पेचि डिखते वो काफी खराब दित्ये आपका मेकथ की भी केकी होने हो जाता है so आप एक यूजा आप एकída ब्लेंडर का यूस करें यहाँ पर मैंने जो भी ब्लेंडर रहे वो थोड़ा सा यह करके यूजारा एंड अबिला करके ही आपको यूज करना है okay अप्सेस वाटर आपको निकाल देना है एंड उसके पाद आपको अच्छे से ब्लैंड कर देना है ताकि पूरा फांडेशन यह आपने जो भी अप्लाइ कराए क्रेम बेज में वह अच्छे से ब्लैंड हो जाए यहां पर कंसिलर के लिए मैंने क्लाइड शेड यूज करा था जैसे कि आपने वीडियो में देखा ही होगा एंड उसे सेट करने के लिए बेज को सेट करने के लिए मैंने यहां पर मेकाल लूस पाउडर यूज करा है अगर आप कोई क्रीम प्रॉडक्ट यूज कर रहे हो तो पाउडर लगाने से पहले यूज कर लेना यहां पर इस फेब सीगरेट के आई शेडव पैलेट से मैं आई मेकाप क्रियेट करने वाली हूँ यहां पर ब्राउन शेड लिया है ऑल ब्रॉड़ उसके बात में वही ब्राउन शेड में शिमर शेड का यूज कर रा है यह वाला जो मेकप बिसेकली आप इंडियन फंचन में या बेस्टन फंचन में भी यूज कर सकते हो मतलब कि पार्टी वगेरा में पर यूज कर सकते हूं क्योंकि मैंने यह पर बोल्ड लिप्स्टिक शेल्ड यूज कर रहा था यह काफी अच्छा लग रहा था एंद मुझे बोल्ड शेड़ी ज्यादा पसंद आते हैं यहां पर मैंने मिला आइलाइनर यूज कर रहा है अच्छे से एक विंग ट्रो कर रही हूं और मुझे इस पूरे मेकप वीडियो में स्रिफ आई मेकप और लिप्स्टिक की पसंद आई है आप बताना आपको ज्यादा ज्यादा क्या पसंद आए उसके बाद मैंने आप एडियेस का मस्कारा यूज कर रहा है तो यह मेरा आई मेकप का फाइनल लूक है और उसके बाद मैं यहां पर ब्लश के लिए एकदम पीच शेड यूज करने वाली हूं जो कि मैंने लिप्स्टिक का जो शेड है काफी ज्यादा डा रखा है अगर मैं ब्लश का भी शेड डार्क रहोंगी तो यह वह बिल्कुल भी बैलेंस नहीं लगेगा और बहुत ज्यादा ओवर मेकप लगेगा तो मैंने यहां पर पीच शेड यूज करा है यह काफी ब्यूटिफुल सा नेचरों सा लग रहा था यह काफी ज्याद इन फेक्ट शो इसे मैंने एक ब्लश के ब्रश का है से ब्लाइन कर रही हूं यहां पर मैंने लेरी रोड़ा का यह आई लैटर प्लेट इस करा है इसमें जो आते हो देन शेड आते हैं तीन हो तीन इतन ने जादे ब्यूटिफुल है कि मैं क्या ही बताऊ एक दम बटर की त आता है उसमें यह डेट बोल्ड शेडियूज करा है और उसे भी मेरा मन नहीं पर तुमें नहीं आप एक लिक्विड लिप्स्टिक इसके उपर से अप्लाइ करी ता कि मैट लिप्स्टिक हो जाए यहां पर लिप्स्टिक कर लिए और यह मेरा है फाइनल लूप कैसा लगा तो उनको भी बेज़ देना बाकि यह वाला लूक आपको कैसा लगा मुझे जरूर बताना कमें स्ट्रिक्शन में सुमें मिलते अपने नेक्स्ट टूडियो में तब तक के लिए टिक केर एंड बाइब लव यू टू आल जए आल हुआ आल हुआ आल हुआ हुआ हुआ